Sports India JK में आप सबका स्वागत है। मैं कीर्तिधर आपको लेके आई हूँ आज कंट्री क्रिकेट स्टेडियम में, जहाँ पे एक लीग चल रही है। तो ये हमारे साथ कमेंट्रेटर्स हैं, इनसे बातचीत करेंगे और जानेंगे ये जो इतना अच्छा कमेंट्री कर रहे हैं, लोगों का दिल जीत रहे हैं, तो हम भी इनसे पसंद करेंगे बात करना। तो आप भी सुन लीजिए। आपका नाम सर?
अ, मेरा नाम शेख नज़ीर है। अ, मैं डिस्ट्रिक्ट बारामूला जम्मू kashmir क्षेत्र के उड़ी से बिलोंग करता हूँ।
आपका नाम sir?
Myself, Munawar Tanveer, I belong to Northern Frontier District of Kupwara.
बढ़िया बढ़िया, ग्रेट सर। तो आपको ये क्या कमेंट्री का शौक कब से हुआ?
देखिए मैम, जहाँ तक कमेंट्री का सवाल है, बचपन में हालांकि मेरी स्कूलिंग अपने वहाँ लोकल एरिया से हुई और उसके बाद अ, मेरी ग्रेजुएशन भी वही कॉलेज से हुई। उसके बाद यूनिवर्सिटी एजुकेशन कंप्लीट करने के बाद अ, बचपन से एक फैम रहा था। हालांकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे मेरे अ, जो जिनको मैं आइडियल मानता हूँ संजय बनर्जी सर, उनको मैं रेडियो कमेंट्री सुनता रहा और उसके बाद वहाँ पे एक अवसर मिला एक लोकल इवेंट में मुझे कमेंट्री करने का ऑफलाइन, तो वहाँ से शुरुआत की और चलते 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 तो धीरे धीरे से आ, जो एक आ, मतलब प्लेटफॉर्म मिलता गया और निश्चित तौर पे आज मैं बहुत बहुत आभारी हूँ जेके स्पोर्ट्स टाइम का, जहाँ एक बड़े प्लेटफॉर्म पे जहाँ पे मुझे ये अवसर मिला है अपना वो टैलेंट बाहर निकालने का।
तो आप जहाँ तक मेरी नॉलेज का सवाल है, kashmir में काफ़ी उर्दू नोइंग ज़्यादा है, तो आप ये अच्छा हिंदी इसमें बोल लेते हैं, इसका क्या राज है सर?
देखिए अ, बहुत सारे प्रश्न मैम मेरे पास ये आते हैं जब कभी भी मुझसे इस प्रकार से अ, कहीं इंटरेक्शन मुझे अ, करने का मौका मिला। तो हिंदी लैंग्वेज बेसिकली हमारे स्कूल में नहीं होती जब मैंने एजुकेशन स्टार्ट की थी, स्कूलिंग स्टार्ट की थी। लेकिन हिंदी जो भाषा है वो मैंने रेडियो से ज़्यादा सुनी, क्योंकि हमारे घर में जब शुरुआत में अ, जो एक सेक्रेट मैं आपको बताना चाहूँगा, हमारे घर में टीवी नहीं हुआ करता था, लेकिन मैं अक्सर टीवी का जो साउंड है वो म्यूट करके रेडियो की कमेंट्री सुना करता था। और वहाँ पे मैंने पहले ही आपको बताया संजय अ, बनर्जी सर है, विनीत गर्ग सर हैं या अन्य जो दीगर अंतर्राष्ट्रीय कमेंटेटर्स हैं, उनकी कमेंट्री सुनते सुनते तो एक जो आ, मैंने कहना चाहिए कि जो एक आ, रुचि बनी उस ओर जाने की, तो उसको आ, देखते हुए मैंने ये हिंदी शब्द सीखे और आज भी मेहनत कर रहे हैं। और मैंने आ, पहले भी स्पष्ट कर दिया कि जेके स्पोर्ट्स टाइम का एक बहुत बड़ा योगदान है मेरी इस लाइफ में, जहां मुझे अवसर मिला ये चीज़ें अपना जो टैलेंट है वो बाहर निकालने का।
बिल्कुल सर। सर अभी अब हम थोड़ी देर के लिए हम लाइव गए हुए थे तो काफ़ी हमें कमेंट्स आ रहे थे, तो आपके लिए मतलब कमेंटेटर से बात करिए, हमें ये डिमांड आ रही थी, वही वजह है कि हम आपसे बात करने आए। तो आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करें, आपको कहाँ से ये शौक हुआ कमेंट्री का सर?
देखिए मैम, पर्सनली मैं बताऊंगा कि ये होता है कि नेचुरली कोई चीज़ होती है आप में। फिर दूसरी बात ये होती है कि आपके पास वो गाइड होने चाहिए, वो मेंटर्स होने चाहिए जो आपको बताएं नहीं आप में है कोई ऐसी बात। जैसे हम यूँ कहते हैं ना कि अगर मगर काश में मैं खुद अपनी तलाश में हूँ, इस कदर मेरे जो उस्ताद हैं उनने मुझे तराशा है। मैं फ़ख्र से कह सकता हूँ कि credit goes to my family, specially my mom, और उसके साथ साथ जो मेरे उस्ताद साहिबान थे। एक मेरे प्रोफेसर है मुर्तज़ा गिलानी साहब, उन्होंने कहा कि अगर आप अपने अंदर झांकोगे तो आपको कुछ अलग ही महसूस होगा कि आप वाकई में मुनव्वर तनवीर हो। तो फिर वहाँ से शुरू हुई वो कड़ी। दो की वो बातें उस वक्त से मैंने शुरू किया। प्रकाश वाकणकर और संजय बैनर्जी को मैं सुनते आता था और प्रकाश वाकणकर मेरे आइडल जैसे और अंतर्राष्ट्रीय लेवल की अगर हम बात करें तो टोनी ग्रेग जैसे, रिची विनोद जैसे और नासिर हुसैन और और आज के दिन माइकल एथरटन जैसे कमेंटेटर्स हैं जिनको मैं ज़्यादा फॉलो करता हूँ, उनको अपना आइडल मानता हूँ। उनको देखकर मैंने जब मेरे उस साहिबान ने मेरे अंदर कोई ग्लैम्प्स देखी तो मैंने कहा नहीं I can pursue और इसी लाइन में हम आगे चलते गए और फिर सर के साथ भी मुलाकात हुई। जैसे स्पोर्ट्स टाइम ने मुझे सबसे पहले जब मौका दिया तो उस वक्त मैंने परवेज़ रसूल साहब के सामने कमेंट्री की थी। वो हालिया इंग्लैंड के टूर से आए थे तो उन्होंने कहा नहीं इस बंदे में थोड़ा सा टैलेंट मुझे लग रहा है, पोटेंशियल है, he can go long way. तो फिर वहाँ से मैंने शुरुआत की, आगे बढ़ते गए और सर ने पीठ थपथपाई, हमेशा बैकअप करते रहे। और आगे अब लोगों से भी जो है हम यूँ कहेंगे कि खराज तहसीन तो बटोरते रह रहे हैं, लेकिन कोशिश हमारी ये है कि दिन ब दिन अच्छा करते जाए, क्योंकि one should be natural learner और सीखने के लिए इंसान पैदा हुआ है, तो हमारे लिए ये बेहतर है कि हम सीखें और वहाँ से मेरा सफ़र शुरू हुआ है 2007 के आसपास।
बिल्कुल स्पोर्ट्स क्षेत्र में देखिए, स्पोर्ट्स फ़ील्ड में देखिए तो आप दोनों का काफ़ी अच्छा नाम है, दिलकश जिसको कहेंगे, दिलकश कमेंट्री करते हैं आप दोनों, इंग्लिश में भी और जो जो ये उर्दू हिंदी में कहूँगी, ये तो मतलब मैं क्या इसको ये कहूँगी कि काफ़ी काफ़ी लोगों को लुभा रही है अपनी तरफ़ आप दोनों की कमेंट्री। तो आप क्या कहना चाहेंगे जो ये यहाँ पे लीग हो रही है इसके बारे में क्या कहेंगे आप?
देखिए बहुत बढ़िया लीग है और आसान नहीं रहता है लीग का आयोजन करना। दूर दराज kashmir क्षेत्र से आकर यहाँ पे जो इसके चीफ ऑर्गेनाइज़र हैं गुलजार साहब और उनके साथ हमारी मैम भी हैं क्रिकेट कोच सुमैया जी, तो बहुत ही बेहतरीन उन्होंने एक विकल्प लिया है और इससे एक अवसर मिला है जो हमारे युवा क्रिकेटर्स हैं या जो अन्य क्रिकेटर हैं, क्योंकि kashmir में विंटर सीजन में तो क्रिकेट होता नहीं है, तो ऐसे में यहाँ पे जो एक बेहतरीन उन्होंने जो सकल संकल्प लिया है अपने क्रिकेटर्स के लिए, उनको एक अवसर दिया है। बहुत बड़ी लीग है और उसका आयोजन सफल तरीके से चल रहा है, आप वर्तमान स्थिति में देख रहे हैं, तो कहीं ना कहीं कहना चाहिए कि क्रिकेटर्स के लिए एक मौका, एक अवसर मिला है अपने टैलेंट को निखारने का और स्पोर्ट्स पे मैन स्पिरिट जो है उसको बढ़ावा देने का।
आप देख सकते हो कलरफुल माहौल है यहाँ पे क्रिकेट स्टेडियम घरोटा में। तो देखिए ये ऑडियंस है, ये भी जम्मू की मुझे कम लगती है जितना कि kashmir से ये लोग आए हुए हैं इस इन प्लेयर्स को यहाँ पे इनका प्रोत्साहन बढ़ाने के लिए। तो मैं आपसे जानना चाहूँगी, यहाँ पे आप लोग तो अपने अच्छा सा आप अपना एक्सपीरियंस के हिसाब से आप अच्छा यहाँ पे दे रहे हो, जो भी अपने कमेंट्री के हिसाब से लोगों को जानकारी देते हो मैच के बारे में, तो आपको इस बारे में आपका क्या कहना है, खासकर kashmir के यूथ को कि देखिए फरवर देखिए इन ये जो हमारे ये ऑर्गेनाइजर्स हैं जिन्होंने ये टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज़ किया, उनके साथ साथ प्लेयर्स का फरवर देखिए, kashmir को छोड़ के जम्मू में आए हैं कि क्योंकि वहाँ पे मौसम सही ना होने की वजह से तो खेलने का मौका नहीं मिलेगा इन पाँच छः महीनों में प्लेयर्स को, तो लेकिन ये फरवर इतना ये है कि यहाँ पे ये लोग आए ये क्रिकेट लीग करने के लिए, तो उन यूथ्स को आपका क्या मैसेज रहेगा?
देखिए जज्बा है, जुनून है और यही ठान लिए इन्होंने, गुलजार साहब की बात हो या लोन सुमैया जी की बात हो, एन I S coach की है, तो कोशिश इनकी यह है कि किसी तरह से आप मैडम इस बात से भी खुद भी बखूबी वाकिफ़ है किस दौर से गुजरा है वादी kashmir और पंडित बरादरी का एक बड़ा रोल है उसमें भी आपको खुद ही मालूम है कि किस दौर से गुजरे हैं। लेकिन इस वक्त की जो ज़रूरत है कि नौजवान नस्ल को आगे आना है। स्पोर्ट्स में एक ज़माना हुआ करता था, कहते थे कि खेलोगे कूदोगे बनोगे खराब, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब। लेकिन अब दुनिया कुछ अलग दिशा में चल रही है। इस वक्त हम देख सकते हैं कि इंटरनेशनल लेवल पर जितने भी बड़े सितारे हैं उनने काफ़ी कम नॉलेज एक्वायर की हुई है। विराट कोहली की बात करें, वो run machine of the international cricket माने जाते हैं, या फिर हम बाबर आजम की बात करें, आज के दौर में काफ़ी कमाल के खिलाड़ी हैं, काफ़ी कम नॉलेज उनने एक्वायर की है। लेकिन स्पोर्ट्स लाइन में आकर के दो ऐसे फील्ड हैं, एक होता है कि जो देश की रक्षा करता है, सेंटिनल होता है, उसकी इज्जत बढ़ती है। दूसरा ये होता है कि जो स्पोर्ट्स लाइन में जाके कंट्री को रिप्रेजेंट करता है, उसकी एक अलग इज्जत होती है एथलीट की। तो मेरी यही गुजारिश रहेगी वादी kashmir के नौजवान नस्ल से आगे आएँ, स्पोर्ट्स में अपना एवेन्यूज़ ढूंढें और वो बात, वो दिन दूर नहीं कि आप भी उमरान जैसे सितारे बनेंगे, परवेज़ रसूल की तरह आप इंटरनेशनल लेवल पर कंट्री के लिए, मुल्क के लिए खेलेंगे, आप वो नुमाइंदगी आप हासिल करेंगे। ज़ाहिर सी बात है, कोई छोटी बात नहीं है, हर का हर किसी का ख्वाब होता है और जो भी इस मंच पर जाएगा ऐसे ही जाएगा, जब तपस्या करेगा, जब हार्ड हार्ड फॉट स्ट्रगल करेगा ऐसे मैदानों में आकर के। ज़ाहिर सी बात है, घर में हमारे वहाँ ख़राब मौसम है, तो उस इस मौसम को मद्देनज़र रखते हुए यहाँ आ गए, क्योंकि यहाँ फेवरेबल कंडीशन है, तो बड़ा स्टेप है, मैं कहूँगा कि इंकरेजिंग स्टेप है। वादी kashmir के नौजवानों को चाहे कि वो स्पोर्ट्स ज्वाइन करें और नॉलेज एक्वायर करें, यही उनके लिए बेहतर है।
तो आपसे जानना चाहेंगे, आप क्या मैसेज देना चाहोगे अपने अंदाज में जम्मू kashmir के यूथ को जो ड्रग्स की तरफ जा रहे हैं, कहीं आ, बाकी गलत कामों की तरफ उनका रुख जा रहा है, तो अपने अंदाज में ज़रा उनको मैसेज दें आप जम्मू kashmir के यूथ को।
देखिए, जम्मू kashmir के युवा जितने भी हैं जो ड्रग्स में मुलव्वस हो रहे हैं, उनके लिए यही संदेश रहेगा कि उन जो हमारी सोसाइटी में इस प्रकार के गलत चीज़ें हैं उनसे दूर रहे और इस दिशा में आएँ और एक नारा बुलंद करें जो कि पूरे जम्मू kashmir, न सिर्फ जम्मू kashmir क्षेत्र बल्कि पूरे हिंदुस्तान में हो कि छोड़ें ड्रग्स को और चलें स्पोर्ट्स की ओर।
Thank you, thank you very much. Kirti Dar, Sports India JK.